हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास Realme का कोई सा भी फ़ोन है, कोई सा भी मॉडल है, तो जैसे मैंने अपना फॉन्ट यहाँ पर चेंज किया है, अगर आप भी अपने फॉन्ट को चेंज करना चाहते हैं तो वो कैसे करें, वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो अभी मैंने अपने फ़ोन में वापस से नॉर्मल थीम लगा ली है आपको दिखाने के लिए कि आप कैसे करें। तो अगर आप पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पर जाते हैं और यहाँ पर नीचे फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक या दो फॉन्ट चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, या फिर एक होता है या फिर आपको मिलता ही नहीं है। और यहाँ पर मोर पे क्लिक करते हैं तो सारे फॉन्ट आपको यहाँ पर खरीदने के लिए बोलता है, या फिर एक दो घंटे तीन चार घंटे का फ्री ट्रायल बोलता है। यानी आपको पैसा देके यहाँ पर ज़्यादातर सब थीम खरीदनी पड़ती है, सब फॉन्ट खरीदने पड़ते हैं। तो हम क्या करें, कैसे हम इसे फ्री में इंस्टॉल करें, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है, ध्यान से देखिएगा, सर्च के ऑप्शन पर आना है, लिखिए language, L A N G, language लिखेंगे तो लैंग्वेज एंड रीजन का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे क्लिक कर लें। अब आपको यहाँ पर रीजन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर लें। अब यहाँ पर म्यांमार का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर लें, ठीक है, और बैक कर लें। अगर आपको म्यांमार सामने नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं म्यांमार को। म्यांमार आप सर्च कर ले तो आपको म्यांमार आ जाएगा, ठीक है। तो रीजन में म्यांमार कर लें। अब यहाँ से आप बैक आए, बैक आए, ठीक है। ये करने के बाद आपको पावर बटन से अपने फ़ोन को एक बार रीबूट कर लेना है, रीबूट या रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। या रीबूट नहीं करना चाहते हैं तो सारी एप्लीकेशन को यहाँ से क्लियर ऑल कर दें, ठीक है। ये करना ज़रूरी है। अब आपको सेटिंग्स में आना है और यहाँ पर पर्सनलाइजेशन पे आना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज पे आना है। इसके बाद यहाँ पर ध्यान रखें आपका इंटरनेट चालू होना चाहिए फ़ोन में, आप अपना मोबाइल डेटा ऑन कर लें। इसके बाद आपको यहाँ पर मोर के ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर देखेंगे आप ये पूरा चेंज हो गया और सब फॉन्ट फ्री में आने लग गए हैं। देखिए अगर आपको अभी भी पहले जैसा पैसे वाला शो हो रहा है तो आप, आपने रीबूट नहीं किया होगा, फ़ोन को रीस्टार्ट नहीं किया होगा, तो आप वो कर लें, फिर आपके पास भी इस तरीके से ऑप्शन आएगा। अब आप यहाँ से कोई भी फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, तो जैसे जो भी चाहिए यहाँ पर बहुत से फॉन्ट सब फ्री में मिल जाते हैं। मुझे अगर ये वाला फॉन्ट रखना है, अप्लाई पे मैं क्लिक करूँगा और फॉन्ट अपने आप यहाँ पर चेंज हो जाएगा। बस आपको थोड़ा देर वेट करना है और ये फॉन्ट चेंज हो गया है। अब आपको मैं सेटिंग्स में जाकर दिखा देता हूँ।
ये देखिए सारे फॉन्ट चेंज हो चुके हैं। मैसेजेस में जाऊंगा तो भी फॉन्ट मुझे चेंज होके मिल जाएंगे।